क्या भारत आदिवासी पार्टी के मध्य प्रदेश के इकलौते विधायक सैलाना के MLA कमलेश्वर डोडियार का अपनी पार्टी से मोह भंग हो गया है या हो रहा है? क्या कमलेश्वर डोडियार से भारत आदिवासी पार्टी का मोह भंग हो गया या हो रहा है? ये सवाल इसलिए कि पार्टी और कमलेश्वर डोडियार के बीच में पाँच ऐसे कारण निकल के सामने आ रहे हैं जिससे लगता है कि दोनों के बीच में अलगाव बढ़ रहा है, दूरियाँ बढ़ रही हैं। अब ये पाँच कारण क्या है सिलसिलेवार आपको बताएँगे और आपको क्या लगता है, क्या ये सही कारण है, क्या वाकई में रास्ते अलग-अलग हो रहे हैं और रास्ते अलग-अलग क्यों हो रहे हैं, इस पर भी आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। देखिए, हम सियासत पर बारीकी से नज़र रखते हैं, आदिवासी इलाकों में क्या चल रहा है, क्या राजनीति है, किन मुद्दों पर लड़ाई हो रही है, किन मुद्दों पे सियासी दल अपना एजेंडा रख रहे हैं, तो उसी कड़ी में हम भी निगाह रख, रख, रखे हुए थे। अब ये पाँच बिंदु आप समझिए। देखिए, पहला बिंदु ये है कि अच्छा, इसमें हम हमको कोई अधिकृत बयान कमलेश्वर डोडियार ने भी नहीं दिया, कैमरे पर देने से इनकार कर दिया, लेकिन उनके करीबी सूत्रों ने जो हमें बताया और जो उपलब्ध कराया उससे हमको ये वीडियो बनाने में मदद मिली है। देखिए, पहला सवाल, दूरियाँ क्यों बढ़ी? भारत आदिवासी पार्टी के सिंबल पर कमलेश्वर डोडियार सैलाना के MLA बने। उसके बाद उन्होंने पहली स्पीच में ही विधानसभा में भारत आदिवासी पार्टी का जो मुख्य एजेंडा है भील प्रदेश, उसको लेकर मांग भी रखी और उसे रिकॉर्ड पर भी लेके आए। लेकिन अब ऐसा क्या हुआ बीते कुछ महीनों में, दो महीनों में, कि ये महज 50-60 दिन में पार्टी और कमलेश्वर डोडियार भारत पाकिस्तान की तरह नजर आने लगे। हमने जब वजह जाननी चाहिए तो पहली वजह निकल कर ये सामने आई कि कमलेश्वर डोडियार को विधानसभा सचिवालय ने एक पत्र लिखकर बीएपी यानी भारत आदिवासी पार्टी का संविधान की कॉपी मांगी थी, ताकि वो उनको एक दल के विधायक के रूप में मान्यता दे सकें। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो फिर उनको निर्दलीय विधायक माना जाएगा। ये पत्र आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये विधानसभा सचिवालय का पत्र है जो कमलेश्वर डोडियार को लिखकर भारत आदिवासी पार्टी के संविधान की कॉपी चाही गई थी विधानसभा सचिवालय भोपाल के द्वारा। ये वही पत्र है। कमलेश्वर डोडियार के लोगों का ये कहना है कि कई बार मान मनोबल करने के बाद, रिक्वेस्ट करने के बावजूद बीएपी यानी भारत आदिवासी पार्टी का आला कमान कमलेश्वर डोडियार को ये संविधान की कॉपी उपलब्ध नहीं करवा रहा है, ऐसा आरोप है कमलेश्वर डोडियार का।
हालाँकि इस पूरे मसले पर जब हम भारत आदिवासी पार्टी के जिम्मेदारों से बात करेंगे तो उनका पक्ष भी लेंगे, लेकिन इस वीडियो में हम आपको सिर्फ दूरियों की वजह बता रहे हैं। बाकी कमलेश्वर डोडियार से भी बात करने की कोशिश करेंगे, फिलहाल वो बात नहीं कर रहे हैं, और भारत आदिवासी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। तो पहली वजह ये निकल के आई है कि कमलेश्वर डोडियार पार्टी से इसलिए नाराज हैं कि पार्टी उनको संविधान की प्रति नहीं दे रही है। अब ये बड़ा सवाल है कि संविधान की प्रति तो भारत निर्वाचन आयोग में मौजूद होगी, वहाँ से भी कमलेश्वर डोडियार ले सकते हैं, लेकिन मतभेद की एक पहली वजह हमको यहाँ पर ये समझ में आती है। दूसरी वजह, कमलेश्वर डोडियार पर एफआईआर कथित तौर पर दर्ज हुई एक मेडिकल संचालक की ओर से। कमलेश्वर डोडियार के समर्थकों का कहना है और कमलेश्वर डोडियार का कि एफआईआर गलत तरीके से दर्ज की गई, उनको न्यायालय से अग्रिम जमानत भी मिली, लेकिन उनको MLA होते हुए भी फरारी काटनी पड़ी, जंगलों में या इधर उधर जाकर फरारी काटनी पड़ी, लेकिन उनके खिलाफ जो फर्जी मुकदमा दर्ज हुआ है उनके अनुसार उस पर भारत आदिवासी पार्टी के किसी भी MLA ने या किसी भी सीनियर पदाधिकारी ने, जिम्मेदार ने ऐसे इसी ऐसी एफआईआर का न तो खंडन किया, न आलोचना की, न उनको नैतिक समर्थन दिया, न कोई सोशल मीडिया पे पोस्ट की, न सैलाना में आकर कोई धरना प्रदर्शन किया। यानी पार्टी न्यूट्रल रही, पार्टी ने अपना रुख स्टैंड जो है वो न्यूट्रल रखा। कमलेश्वर डोडियार के समर्थन में कोई भी खड़ा नहीं हुआ। पार्टी का जिम्मेदार ये कमलेश्वर डोडियार के खेमे का कहना है, इसलिए कमलेश्वर डोडियार पार्टी से नाराज हैं ऐसा लग रहा है, दूरी बना रहे हैं, पार्टी भी उनसे दूरी बना रही है, दोनों इससे यही संकेत मिलता है। तीसरी वजह बताई गई है कि कमलेश्वर डोडियार खेमे का ये कहना है कि उन्हें बगैर बताए, वो एकमात्र MLA हैं भारत आदिवासी पार्टी के, पार्टी का सिंबल पर लड़के उन्होंने पार्टी का नाम किया है मध्य प्रदेश में, लेकिन जब राज्य इकाई का गठन किया गया तो उससे कमलेश्वर डोडियार को अलग रखा गया, उनको इसकी कोई जानकारी नहीं दी गई और चुपचाप ये कार्यकारिणी बना दी गई। ऐसा कमलेश्वर डोडियार खेमे का आरोप है, ये मेरा विश्लेषण नहीं है। नंबर चार, जब रतलाम की जिला कार्यकारिणी बनाई गई भारत आदिवासी पार्टी यानी बीएपी की, तब भी कमलेश्वर डोडियार समर्थकों का कहना है कि उनको अलग थलग कर दिया गया, उनको इसकी जानकारी नहीं दी गई। पांचवी वजह ये बताई जा रही है कि जिस डैम पर जनप्रतिनिधि सिलेक्शन प्रणाली के तहत राजस्थान से आए विधायक साहब ने बालू सिंह गामड़ को रतलाम झाबुआ लोकसभा का उम्मीदवार घोषित कर दिया। उस बैठक की जानकारी जब उन्हें दी गई तब उन्होंने कहा कि वो 21 और 22 को विधानसभा के काम से भोपाल में रहेंगे, वो इस बैठक में नहीं आ पाएंगे, तो डेट्स को मैनेज उनके हिसाब से किया जाए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तय कार्यक्रम के अनुसार उनकी अनुपस्थिति में ये भारत आदिवासी पार्टी की सिलेक्शन प्रणाली की बैठक हो गई और उसमें बालू सिंह गामड़ को यहाँ पे उम्मीदवार घोषित कर दिया गया। केशु निनामा दूसरे नंबर पर रहे ऐसा बताया गया है। तो ये पांच वो कारण हैं जिससे हमको ऐसा लगता है, क्योंकि हमने कमलेश्वर डोडियार खेमे से बातचीत की है, उनके करीबी लोगों से बातचीत की है। सीधा तौर पर कमलेश्वर डोडियार ने कुछ नहीं कहा, लेकिन उनकी बातों से जो संदेश हमने समझा वो कहीं ना कहीं लगता है कि सब कुछ ठीक नहीं है। अब देखना ये है कि बालू सिंह गामड़ अब अधिकृत तौर पर उनको पार्टी का उम्मीदवार घोषित किया गया है, सिंबल भी उनको मिल जाएगा, तो क्या अब स्टैंड रहेगा कमलेश्वर डोडियार का, तो ये इस पर निर्भर करेगा। क्या वो चुनाव लड़ेंगे? लड़ेंगे तो अब भारत आदिवासी पार्टी का बैनर तो उनको मिलेगा नहीं, तो फिर वो किस बैनर से लड़ेंगे? अगर वो जयस की ओर से स्वतंत्र निर्दलीय उम्मीदवार लड़ते हैं तो वो पार्टी की स्पष्ट तौर पर हो जाएगा कि अब बिल्कुल सामने आ गए हैं, तो फिर पार्टी उनको बाहर भी कर सकती है, निकाल सकती है, निष्कासित कर कर सकती है। ऐसे में ये जो मुकाबला है वो किस रूप में जाएगा, कई सवाल ऐसे हैं जिनका जवाब अगले कुछ हफ्ते दो हफ्ते के भीतर मिल जाएगा। लेकिन फ़िलहाल तस्वीर ये स्पष्ट कर रही है, संकेत ये दे रहे हैं पांच बिंदु की भारत आदिवासी पार्टी यानी बीएपी, जिसे शॉर्ट में बाप पार्टी कहा जाता है, उसके और उसी पार्टी के सैलाना MLA कमलेश्वर डोडियार के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है। आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आप राजस्थान से हों, मध्य प्रदेश से हों या गुजरात के आदिवासी अंचल से हों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।